कांग्रेस के दिग्गज नेता ज्योतिरादित्य सिंधिया कुछ दिनों से अपनी ही सरकार पर सवालिया निशान खड़े कर रहे हैं। सिंधिया कभी कर्जमाफी तो कभी ट्रांसफर को लेकर सवालों की बौछार लगा रहे हैं, तो कभी ग्वालियर में मेट्रो और किसानों के फसलों के सर्वों को लेकर पत्र लिख रहे हैं। अब सिंधिया ने श्योपुर की समस्याओं से संबंधित कई महत्वपूर्ण मांगे रखी हैं। इस संबंध में उन्होंने मुख्यमंत्री कमलनाथ को पत्र भी लिखा है। इसको लेकर पूर्व मंत्री एवं विधायक डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा ने चुटकी ली है।
कल मैंने टीवी पे कांग्रेस के पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष आदरणीय राहुल गांधी जी का भाषण सुना। वो महाराष्ट्र में भाषण दे रहे थे और किसानों से पूछ रहे थे, कर्जा माफ हुआ क्या, नौजवानों को रोजगार मिला क्या। तो मुझे ऐसा लगा कि वो मध्य प्रदेश वाली भाषण को महाराष्ट्र में पढ़ गए, महाराष्ट्र में बोल दिया उनने, क्योंकि घोषणा उनने यहाँ की थी। और मेरी प्रार्थना है कि अगर महाराष्ट्र का ही था तो एक बार ये भाषण को मध्य प्रदेश में भी दोहराएँ, क्योंकि यहाँ कर्जा माफ की तो बात चली क्या, जो आई फसल थी सोयाबीन की, उड़द की, मूंग की, तिल्ली की, वो भी साफ हो गई है और एक पैसा मुआवजा नहीं मिला। और उस पर सितम क्या है, आदरणीय ज्योतिरादित्य जी ने आज चार चार खत लिख दिए। कल परसों में आदरणीय दिग्विजय सिंह जी ने खत लिखे थे। उसके पहले लगातार और भी नेता मुख्यमंत्री जी को खत लिखते रहते हैं। अब खपा है इसीलिए खता का वो खत लिख रहे हैं। और ये भी है खत जो लिखा मैंने इंसानियत के पते पर, डाकिया ही मर गया शहर खोजते खोजते। ये पत्र मुझे मालूम है कि मंजिल तक पहुंचेंगे नहीं। इन पत्रों का भी वही हश्र होगा जो आज तक दूसरे ट्विटर और दूसरे पत्रों का हश्र हुआ है। हम जो विषय उठाते थे, ये पत्र आज के हैं। हम जो विषय उठाते थे वो विषय है कि पिछले साल का गेहूँ का बोनस आज तक नहीं मिला, 160 रुपया। दूसरी गेहूँ की फसल बोने का समय आ गया, किसान का कर्जा माफ नहीं हुआ। जो हम विषय उठाते थे वही विषय है। और अचंभा तो ये है कि मुख्यमंत्री जी ने कहा, उस दिन मैंने भाषण सुना कि आज से ही पैसे आना चालू हो जाएँगे। जो बाढ़ के अतिवृष्टि से फसल प्रभावित है उसमें आदरणीय सिंधिया जी लिख रहे हैं कि सर्वे शुरू करा दें, अभी तो सर्वे ही शुरू नहीं हुआ है। ये स्थिति आज मध्य प्रदेश के किसान की है कि फसल का सर्वे नहीं हुआ, अब दूसरी फसल बोने का समय आ जाएगा, फसल बुब जाएगी तो फिर सर्वे काय का होगा, नई फसल खड़ी हो जाएगी। इसीलिए जानबूझ के पटवारियों की हड़ताल करवाई और इसीलिए जानबूझकर तहसीलदारों की हड़ताल करवाई गई थी। और ये पत्र हैं जो मैंने आपके सामने दिखाए हैं।